हेलो एवरीवन, तो एक बहुत बड़ा डाउट रहता है हमारे सभी लोग के मन में जब हम Trading करना स्टार्ट करते हैं एज अ बिगिनर कि हम कैसे Trading स्टार्ट करें। मतलब अगर कोई हमें ये बता दे यार कि पर्टिकुलर मार्केट में ये करना है, ये नहीं करना है, ऐसे काम करना है, किसी के पास इसका कोई जवाब नहीं होता है। लेकिन मैं आज आपको वो जवाब देने वाला हूँ। तो जो भी वीडियो है इसके अंदर आप कमेंट कर कर मुझे थोड़ा मोटिवेट करिएगा, अपने बारे में बताइएगा कि आप कब से Trading कर रहे हो और क्या आज की ये वीडियो आपको हेल्प किया कि नहीं किया। सबसे पहले मैं बात करूंगा ना थोड़ा रिवर्स से। यहाँ अच्छी अच्छी चीज़ें बहुत दिखाई जाती है आपको कि ये है दो करोड़ है, चार करोड़ का प्रॉफिट है, एक दिन में लाख रुपए का प्रॉफिट है। मैं डिनाई नहीं करूंगा इस फैक्ट से कि प्रॉफिट्स बनते हैं। आप मेरी इस वीडियोस को देख लेंगे तो बहुत सारे प्रॉफिट्स आपको दिख जाएंगे। बट इसके पहले, ये तो एक साल से मेरी जर्नी चली, इसके पहले जो दो साल मैंने लॉस किया है एज अ बिगनर, जो मैंने स्ट्रगल किया है, जो मैंने लोगों को के कोर्सेज में परचेजिंग करके किए हैं, जो मैंने लर्निंग लिया है, जो मैंने रात रात भर जागा है, जो मैं सुबह सेटअप बनाता हूँ वो फेल हो, होते हुए देखा हूँ, जो एक एक दिन में एक एक लाख रुपया वाइप आउट होते हुए देखा हूँ, जो ज़्यादा मनी, ज़्यादा एग्रेशन, ज़्यादा साइकोलॉजी, ज़्यादा कन्विक्शंस ना लगाने की वजह से मैंने लॉस किया, इसके बारे में आपसे कोई नहीं बात करता। देखिए, सबसे पहले मैं क्या हूं, मैं कौन हूं, मैं क्यों ये सारी चीज़ें बता रहा हूं, क्योंकि देखिए मेरा आज के दो साल पहले कोई Trading एज अ बेस नहीं था। Being an IITian and running three parallel startups, मेरे पास फंड की कमी न थी, न है, और न कभी मुझे लगा कि यार एक लाख, दो लाख, तीन लाख रुपए चले जाने से मुझ पर कोई प्रभाव पड़ेगा। बट मुझे ये पता है कि एज अ बिगिनर सब लोग इस स्टेज पर नहीं रहते हैं। आपको अगर एक लाख रुपए आपने किसी से लेके Trading किया तो आप कभी नहीं चाहोगे कि वो एक लाख जीरो में आ, आपके पास आए, और ऐसा हर एक बिगिनर के साथ होता है। आज की ये वीडियो आपको ये समझा देगी कि किस तरीके से Trading को इनिशिएट करना चाहिए। दो साल याद रखिएगा, मैं जितना कुछ लर्निंग किया हूं ना वो मैं आज आपको देने वाला हूं। तो पूरी वीडियो सीखिएगा, समझिएगा, देखिएगा, ध्यान से सोचिएगा और तब डिसाइड करिएगा कि आपको Trading में कैसे कैरियर बनाना है। बात शुरू कहां से होती है? बात शुरू होती है एक रैंडम यूट्यूब के वीडियो से, एक रैंडम किसी के प्रॉफिट स्क्रीनशॉट से, एक प्रॉफिट वीडियो से, और एक बिगिनर जो है वो Trading को as a career, as a jackpot समझ के इसमें कूद जाता है कि बस यहाँ से तो मेरे को पैसा ही पैसा बनेगा, और वो बिना कुछ सोचे समझे इसके अंदर ड्राइव कर जाता है। अब मार्केट है, मार्केट सबसे पहले, मार्केट का ये बहुत अच्छा नेचर है, ये 90% केस में ये होता है कि जो पहले दिन Trading करता है मार्केट उसको ना प्रॉफिट दिखाता है। मेरे को भी 2000 का प्रॉफिट दिखा था, तो मुझे लगा कि यार मार्केट तो प्रॉफिट दे रहा है, प्रॉफिट दे रहा है, तब तो मार्केट के अंदर जमे रहो, जमे रहो, लगे रहो, और मार्केट आपको हमेशा पैसा देता जाएगा। और मैं उसी पॉइंट पर आकर गलत हुआ। पहले दिन जब मैंने अपना लगाया पैसा तो मैंने करीब करीब ट्वेंटी के लगाया। अब ट्वेंटी के में मुझे टू के दिखा, मैंने अपना पोजीशन तुरंत एग्जिट कर दिया। अरे यार ये तो बड़ा मज़ेदार चीज़ है, एक सेकंड में हमें दो हज़ार रुपये प्रॉफिट हो गए हैं।
फिर अगले दिन लॉस स्टार्ट, फिर अगले दिन लॉस स्टार्ट। अब वहां पर होने लगता है साइकोलॉजी इंटैक्ट। अब यहां पर आ जाता है साइकोलॉजी कि अरे यार मार्केट हमें लॉस कर दिया, हम इसको कवर करके ही बाहर निकलेंगे, और कवर करते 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 चक्कर में आप ज़्यादा डूबने लगते हो। तो एक बिगिनर की सबसे बड़ी गलती क्या होती है कि वो फर्स्ट डे में बिना किसी पेपर Trading के, जैसे मैं था, बिना किसी पेपर Trading के, जैसे बिना किसी नॉलेज के, मुझे सच बताऊं तो मुझे उसमें नहीं, नहीं पता था कि सी पी का एक्चुअल मतलब क्या होता है। बस कोई बोल दिया सी लेना है, किसी का वीडियो देख रहा हूँ वो प्रॉफिट दिखा रहा है सी में, मैं सोचता था अच्छा सी लेके प्रॉफिट बन जाएगा। देन उसके बाद मार्केट के अंदर बिना किसी प्रॉपर रिस्क रिवार्डमेंट के कि भाई हम आ गए बिना किसी रिस्क रिवार्ड के, फिर वहाँ पर डेली टारगेट्स कुछ नहीं है, रैंडम ट्रेड कर रहे हैं, ये भी नहीं पता था कि जीरोधा में इतने ब्रोकरेज चार्जेस भी लगते हैं। तो जब आप एक बिगिनर होते हैं और आप इन सारी चीज़ों को नज़रअंदाज करके सिर्फ कॉल या टिप्स पर बैठ जाते हैं कि मुझे कोई कॉल या टिप्स देगा मैं पैसा बनाना स्टार्ट कर दूंगा, तो मैं आपको कह रहा हूं उसी दिन आप पूरा मार्केट में लूज कर देंगे। अगर इतना ही कॉल और टिप्स से पैसा बनता तो मार्केट में लोग टिप्स एडवाइजरीज को ज्वाइन करके पैसा नहीं बना लेते। एक्चुअल में माय डियर मार्केट के अंदर कोई भी नॉलेज तब काम आती है जब उसके साथ साथ आपका रिस्क एंड रिवार्ड सही हो। जैसे मान लीजिए अगर आपका रिस्क एंड रिवार्ड नहीं सही है, आपने यहां पर पोजीशन बनाया, आपने यहां तक प्रॉफिट देखा, फिर मार्केट आपको लॉस दिखाया, फिर मार्केट ने आपको प्रॉफिट दिखाया, ये जो कन्विक्शन पावर है ना, जो कहा जाता है कि जो मार्केट के अंदर एक्सपीरियंस लोग होते हैं वो कैंडल फैंडल ये सब तो बात की बात है, वो सिर्फ एक दिन का क्या सेंटिमेंट है मार्केट का उस पर ट्रेड करते हैं। अभी वो क्या करेंगे, कहीं बेस पर जाके पोजीशन बना लेंगे और उसको पूरा दिन पका के खाएंगे, तो वो सेंटिमेंट पे वर्क करते हैं। तो सेंटिमेंट पे वर्क करने के लिए आपको प्रॉपर एक एक्सपीरियंस चाहिए मार्केट के अंदर। कम से कम आप लोग कुछ नहीं तो कुछ नहीं दो से चार मंथ मेरी बात मानकर जो फंड आपके पास है आप लोग प्लीज निफ्टी के अंदर ट्रेड करें, लेकिन दस हजार रुपए से ज्यादा Trading मत करें। और डेली का टारगेट बनाएं कि कैसे मैं 500 से 600 रुपए या 1000 रुपए का लॉस या 500 से 600 1000 रुपए का मैं प्रॉफिट यहां से ले सकता हूं। आप एक बात याद रखिएगा, अगर आपने लाइफ में सिर्फ एक चीज कर ली कि मार्केट के अंदर आप लर्न करें, दो चार महीने अपने पेपर Trading किया एज अ बिगिनर, आप लर्निंग पे ध्यान दो, अच्छा ये सपोर्ट होता है, ये रेजिस्टेंस होता है, ये पिवट पॉइंट होता है, अच्छा ये मैकडी इंडिकेटर है, अच्छा ये सुपर ट्रेंड है, अच्छा ये वीवैप है, अच्छा यहां पर लिया जाता है, अच्छा ये स्कैल्पिंग होता है, अच्छा ये प्राइस एक्शन होता है। जब आप सीख लो, दो तीन चार महीने पेपर Trading करते रहो, पांचवें महीने या तीसरे महीने या चौथे महीने जब भी आप कंफर्टेबल हो थोड़ा फंड लाओ थोड़ा सा सेटअप करो एंड डिसिप्लिन बनाओ। एक दिन में डिसिप्लिन बनाइए, one day one trade only, ये डिसिप्लिन बनाइए, one day one trade only. अब इसके अंदर आप प्रॉपर अपने दिमाग में पहले ही कैलकुलेशन बैठा के लाइए कि अगर मैं इस पर्टिकुलर पॉइंट पर एंट्री कर रहा हूं तो उसका रीजन क्या है। तीन हजार चार हजार का लॉस लूंगा, इसके बदले दस हजार का प्रॉफिट लूंगा, सिस्टम क्लोज्ड। ये अगर जो कर लिया, मैं आपको गारंटी पेपर स्टाम्प पेपर पर लिख कर दे सकता हूं कि जिस दिन आपने ओवर Trading छोड़ दिया उस दिन आप प्रॉफिटेबल हो गए भाई, लिख लो हो गए। ये मेरा मार्केट का एक्सपीरियंस है, ये मैं मार्केट के अंदर सीखा हूं। अगर मैं मार्केट के अंदर कहीं यहां पर बना रहा हूं प्रॉफिट, अगर मैं कहीं यहां पर बना रहा हूं, रख दीजिए, अगर मैं कहीं यहां पर अपना ट्रेड ले रहा हूं और मान लीजिए मार्केट ने मेरा इस एसएल हिट कर दिया और अगर मेरे पास ये आ गया, ये पोजीशन मेरे पास आ गया कि यार बस सौरभ हो गया तुम्हारा काम, आज का डे ओवर, कल अगर मार्केट कवर कराएगा तो तुम कवर कर लोगे, तब देखिए आपके अंदर एक नया सवेरा होगा, आप Trading के अंदर एक नई शुरुआत करेंगे। मैं एज अ मेर, अब मैं एग्जांपल के तौर पर बताऊं तो जब मैं पर्सनली एक साल तक खूब Trading किया, खूब Trading किया, तो मैंने सिर्फ एक चीज अपने लाइफ में एक गोल बनाया कि भाई Trading ने मेरा जो भी लॉस कराया है तीस पैंतीस लाख का, मैं डेली क्या करूंगा, मैंने फंड जो तीस पैंतीस लाख का मेरा लॉस हुआ तो मैंने फंड पांच लाख से स्टार्ट किया था। मैंने बहुत सीखा, आप किसी भी यूट्यूब का नाम ले लोगे, मैंने उनके कोर्सेज किए, देखे, सीखे, सबके कोर्सेज ने थोड़े थोड़े वैल्यू ऐड किए, लेकिन अल्टीमेट वैल्यू क्या होती है? अल्टीमेट वैल्यू होती है अपना एक्सपीरियंस, अपना कन्विक्शन पावर कि यार मार्केट के अंदर क्या है, अपना ओआई डिकोडिंग स्किल कि आप कैसे मार्केट को समझ पाते हो, आपके एसएल हंटिंग का तरीका कि मार्केट के अंदर रिटेल ट्रेडर क्या सोच रहा है, लोगों को डर कहां लग रहा है। मार्केट के अंदर एक नियम बताऊं, जहां पर लोगों को लगता है यहां बाई करना चाहिए वहां आप सेल करो, और जहां पर लगता है लोगों को सेल करना चाहिए वहां आप बाई करो, 99% चांस में आप जीतोगे, क्योंकि मार्केट का रूल ही यही है, अगर एक बंदा कमाएगा तो दूसरे बंदे का पैसा जाएगा और दूसरा बंदे कमाएगा तो इस वाले बंदे का पैसा जाएगा। यही मार्केट का रूल है और मार्केट का कोई रूल नहीं है। मार्केट में किसी एनएससी या कोई प्रधानमंत्री लगा नहीं रहा अपना पैसा, यहां पैसों का ट्रांसफर हो रहा है one person to another person. यहां ट्रैपिंग होती है, एसएल, एसएल क्रिएट किए जाते हैं, एसएल लगाए जाते हैं, आपको ललचाए जाते हैं, आपको ट्रैप किया जाता है। तो मार्केट के अंदर सारी चीजें कब आप सीखोगे? जब आप अपने अंदर से तीन चार महीने की लर्निंग लोगे, जब आप सीखने की कोशिश करोगे, डेली एक ट्रेड लोगे, डिसिप्लिन बनाओगे एंड आप प्रॉफिटेबल ट्रेडर स्टार्टिंग होने लगोगे। तो अब आप लोग कमेंट करके ये बताइए कि क्या मार्केट में आप लोग एक ही दिन में पैसा बनाना चाहते हैं? अगर आपका जवाब ये है कि नहीं मैं एक ही दिन में पैसा तो नहीं बनाना चाहता हूं, तो मेरी बात को याद रखिए, कुछ रूल मैं लिख रहा हूं, उन रूल को फॉलो करिए। प्लीज आप पहले लर्निंग पर थोड़ा सा फोकस करिए। अब लर्निंग के लिए आप कहीं का भी कोर्स लीजिए, मैं अपना कोर्स के बारे में बिल्कुल आज नहीं बोलूंगा कि आप मेरा कोर्स ले या मेरा कोर्स ज्वाइन कर, आप किसी का लीजिए जिनको आपको पसंद है।
दूसरा है कि भाई लर्निंग के बाद आप थोड़ा सा अपने ऊपर दो से तीन महीने डेली आप चार्ट को रीड करें, आप चार्ट के ऊपर वक्त बिताएँ, चार्ट के पैटर्न्स को समझें, कैंडल्स को पैटर्न्स को समझें, ये कैंडल्स क्या है। अभी मैं इस कल प्राइस एक्शन के कोर्स में मैं इस कैंडल्स के बारे में बताया था कि ये कैंडल क्या है, एक बियरिश, उसके बाद बुलिश और उसके बाद जब हैमर कैंडल फॉर्म होता है तो किस तरीके से मार्केट अप जाता है। तो ये जो कैंडल्स हैं इनसे बातचीत करने की कोशिश करिए। तीसरा है कि आप जब डेली चार्ट रीडिंग करें तो रीडिंग के बाद बाद थोड़ा सा कॉपी अपना मेंटेन करते रहें कि यार ये चीज़ था, एक दिन तो यहाँ पर ट्रैप हो गया था रिटेल ट्रेडर, एक दिन यहाँ पर उसने पैसा कमा लिया था। तो इस तरीके की चीज़ें सोचें, थोड़ा डेटा डिकोड करने की कोशिश करें कि डेटा क्या कहता है, एफ I I क्या है, डी I S क्या है, प्रो क्या है, रिटेल ट्रेडर क्या है। चौथी चीज़ है कि आप थोड़ा सा पेपर Trading भी साथ में करते रहें। पेपर Trading के लिए बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स हैं, जैसे नियो स्टॉक्स करके एक सॉफ्टवेयर है, और गो चार्टिंग के अंदर भी पेपर Trading होता है, इवन Trading व्यू के अंदर भी पेपर Trading होता है। पेपर Trading के लिए बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स बने हैं। पेपर Trading करें, शुरुआत में दो तीन मंथ अपने आप को देखिए आप स्ट्रिक्ट मोड में रखिए, है ना, लालच में मत रखिए। उसके बाद क्या है, उसके बाद पांचवी चीज़ ये है कि आप ना डेली का एक टारगेट बनाओ। जब आप रियल Trading करो डेली टारगेट बनाओ कि मुझे कितना ट्रेड लेना है, क्योंकि एज अ प्रॉफिटेबल ट्रेडर आप तब बनोगे जब आप एक दिन में मैक्स टू मैक्स वन या मिन टू मिन वन या मैक्स टू मैक्स टू आप ट्रेड लोगे। जैसे लॉस मान लो हो गया तो आप दूसरा एक ट्रेड लो, लेकिन लॉस आपका गारंटीड होना चाहिए कि loss should be fixed. Loss अगर आपने फिक्स्ड कर लिया, मैं आपको गारंटी देता हूं कि आप जैसा ट्रेडर कहीं मिलेगा नहीं। अगर मान लो मैंने एक पॉइंट पर एंट्री किया और मुझे पता है कि मेरा तीस रुपये का यहाँ पर एसएल है, आप लेके निकल जाओ, यू विल बी किंग, ठीक है, आप किंग बनोगे। अगर आप होप में रहोगे नहीं यार तीस रुपये हुआ, अच्छा चलो ये वाला एक सपोर्ट दिख रहा है, यहाँ से हो सकता है मार्केट बाउंस कर दे, तो एक दिन में सकता है कि आप जीत जाओ, लेकिन होप आने वाले समय में आपके पूरे फंड को ऐसा किल करेगी कि आप मार्केट के अंदर फिर से रिवाइव भी नहीं कर पाओगे। ये कुछ Beginners की गलतियां हैं, ठीक है। छठवीं चीज़ क्या है कि डेली अपने आप को अनबायस्ड बनाने की कोशिश करो। आपको सिर्फ और सिर्फ रात को सोने से पहले आपको समझना है कि मार्केट का न्यूज क्या है, मार्केट के अंदर क्या फ्लो हो रहा है, मार्केट के अंदर कैसा माहौल बना हुआ है, अगले दिन का Trading साइकोलॉजी या Trading स्टाइल या trading setup आपका कैसा होगा। इन सारी चीज़ों पे जब आप अपने समय को खर्च करोगे ना, तब आपको मार्केट पैसा देगा। लोगों को लगता है कि मार्केट के अंदर चार्ट पढ़ना बहुत बोरियत भरा होता है या चार्ट पढ़ के हम लोग पैसा नहीं बना सकते। देखिए, आप Trading को किसी के भरोसे नहीं सीख सकते जब तक आपका खुद का एनालिसिस, जब तक आपका खुद का लर्निंग भी इसमें नहीं जुड़ेगा, ठीक है। और मार्केट के अंदर हर एक एक लेवल को समझने की कोशिश करिए। जैसे यहाँ पर मार्केट अड़तीस हज़ार के लेवल के ऊपर रहेगा तो कैसा मार्केट के अंदर सेंटीमेंट्स रहेगा, यहाँ पर बायर ज़्यादा हैं या सेलर ज़्यादा हैं। उसके बाद आप समझने की कोशिश करिए कि किसी लेवल का ब्रेकआउट क्या होता है, सस्टेन कब होता है, ब्रेकडाउन क्या होता है, वो सस्टेन कब होता है। तो मैं देखो बहुत सारे Beginners के पॉइंट ऑफ व्यू के लिए तरीके बता रहा हूँ। तो इन सारी चीज़ों को आप अगर समझ लेते हो, अगर आप तरीके से इसको डाल लेते हो अपने अंदर तो आपको मज़ा भी आएगा और आपको एकदम बढ़िया तरीके से काम करने में इंजॉयमेंट भी मिलेगी। होप करता हूं कि आप लोग ये चीज़ें अब करोगे। मार्केट के अंदर पोजीशन बनाओ तो प्रॉपर रिस्क रिवार्ड मैंने पहले सोच लो दिमाग में, तो सोच लोगे तो डर नहीं लगेगा कि फालतू कहीं भी आप एग्जिट कर दे रहे हो पोजीशन को। फंड कम एलोकेट करो, फंड को डिवाइड भी करके रखो, रिस्क रिवार्ड तो मेंटेन कर ही लिया आपने, डेली डिसिप्लिन बनाइए, ठीक है। तो ये मेरा प्रो लेवल का टिप्स है यार जो मैं आपको देना चाहता हूँ। मुझे पता है मार्केट के अंदर बहुत सारे लोग हैं आपको सिखाने, पढ़ाने, समझाने के लिए, लेकिन मैं आपको सिर्फ यही कहूँगा अपने भाई की बात मानो, Trading एक दिन का बिजनेस नहीं है my dear, बहुत समय मांगता है। थोड़ा सा आप लोग कोशिश करो इन सारी चीज़ों को सीखने समझने का, और देखिए लालच मत करिए, मार्केट कहीं नहीं जाने वाला है, लर्निंग पर फोकस करिए, अर्निंग अपने आप होगी।